दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अभिनेता अजय देवगन की 11 जुलाई 2003 में रिलीज़ हुई फ़िल्म क़यामत और अक्षय कुमार की 23 मई 2003 में रिलीज़ हुई फ़िल्म अंदाज़ के Box Office collection के बारे में। दोस्तों 2003 में ये दोनों फिल्में आई थी और ये फिल्में बहुत ही चर्चा में रही थी। दोनों फिल्मों की स्टोरी अच्छी थी और गाने तो ऐसे चढ़े थे लोगों की ज़ुबान पर दोनों फिल्मों के, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया गाने थे इस फ़िल्म में। एक अंदाज़ फ़िल्म में जितने भी गाने थे सब बढ़िया थे, लेकिन सबसे ज़्यादा गाना चला था आएगा मज़ा बरसात का और क़यामत फ़िल्म का वो लड़की बहुत याद आती है। बहुत ही बढ़िया गाने थे इस इन दोनों फिल्मों में। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बताते हैं आपको अंदाज़ फ़िल्म के बारे में। तो दोस्तों अगर बात करें अंदाज़ फ़िल्म की तो ये फ़िल्म आई थी 2003 में और ये एक म्यूज़िकल ड्रामा रोमांस से भरपूर फ़िल्म थी और इस फ़िल्म को डायरेक्ट किया था जाने माने डायरेक्टर राज कंवर ने। और अगर मुख्य किरदारों की बात करें तो अक्षय कुमार के साथ लारा दत्ता और प्रियंका चोपड़ा मुख्य किरदारों में थी। और अगर बात करें इस फ़िल्म के total world wide box office collection की तो पूरे वर्ल्ड में इस फ़िल्म ने कमाए थे 29 करोड़ रुपए। और अगर बात करें इंडिया की तो इंडिया में कमाए थे इस फ़िल्म ने 16 करोड़ रुपए। और अगर बात करें इस फ़िल्म के बजट की तो अंदाज़ फ़िल्म को बनाने में तकरीबन 9 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये एक हिट फ़िल्म साबित हुई थी। तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं क़यामत फ़िल्म के बारे में। तो दोस्तों अगर बात करें क़यामत फ़िल्म की तो इस फ़िल्म में सुनील शेट्टी के साथ अजय देवगन, ईशा कोप्पिकर, नेहा धूपिया, अरबाज खान, संजय कपूर ये सब मुख्य किरदारों में नजर आए थे और ये फ़िल्म आई थी 2003 में। और ये एक एक्शन ड्रामा थ्रिलर रोमांस से भरपूर फ़िल्म थी और इस फ़िल्म के डायरेक्टर थे जाने माने डायरेक्टर हैरी बावेजा। बहुत ही अच्छे डायरेक्टर हैं, बढ़िया बढ़िया फ़िल्म बनाते हैं ये। और दोस्तों सुनील शेट्टी के इस फ़िल्म में डायलॉग बहुत बेहतरीन थे और अजय देवगन का जो इस फ़िल्म में किरदार था ना वो दर्शकों को बहुत ज़्यादा पसंद आया था। इस फ़िल्म की स्टोरी बहुत ही बढ़िया थी और इस फ़िल्म के गाने भी बहुत ही ज़बरदस्त थे। और अगर बात करें इस फ़िल्म के total world wide box office collection की तो 29 करोड़ रुपए कमाए थे इसने पूरे वर्ल्ड में। और अगर बात करें इंडिया की तो इंडिया में कमाए थे 18 करोड़ रुपए। और अगर बात करें इस फ़िल्म के बजट की तो क़यामत फ़िल्म को बनाने में तकरीबन 15 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। इस फ़िल्म का बजट ज़्यादा था और इसीलिए ये फ़िल्म एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.